तो आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आपको कैसे एक परफेक्ट पुशअप मारना है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा। देखिए, अगर आप अपने चेस्ट मसल को मैक्सिमम ग्रोथ देना चाहते हो और आप चाहते हो कि आपका शोल्डर में कभी भी पेन ना हो, तो आप इस प्रोसेस को आप फॉलो करने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ पर जो पहला स्टेप है वो है आपको पुशअप मारने को मारने के दौरान आपका शोल्डर पोजीशन कैसा रहेगा। आपका आपके जो बॉडी है, बॉडी के साथ ये जो शोल्डर पोजीशन है एरो क्रिएट करेगा। उठ जा, एरो क्रिएट करेगा। इस पोजीशन से क्या होगा, आपका जो शोल्डर है परफेक्ट पोजीशन पे रहेगा। अगर आप शोल्डर को बहुत बाहर लेके आते हो, इस तरह बाहर लेके आते हो, यहाँ पर भी शोल्डर पे प्रेशर आएगा, उठ। फिर जब आप पीछे लेके आते हो, बहुत ज़्यादा बॉडी के करीब लेके आते हो, आपका ट्राइसेप्स एक्टिवेट होगा, चेस्ट सॉरी चेस्ट एक्टिवेट नहीं होगा। इसीलिए आप नॉर्मल पोजीशन पे करने की कोशिश कीजिए, मतलब एरो क्रिएट कीजिए बॉडी के साथ। इससे क्या होगा, आपका चेस्ट चेस्ट को मैक्सिमम ग्रोथ मिलेगा, चेस्ट मसल मैक्सिमम एक्टिवेट हो, हो पाएगा। और दूसरा चीज़ आपको क्या करना है, आपको पुशअप मारने के दौरान आपका जो टोटल बॉडी का जो स्ट्रक्चर है वो स्ट्रेट रहेगा। मतलब आप जो पुशअप मार रहे हो, मार के दिखाए, पूरा बॉडी यहाँ पर फ्लैट है, पूरा स्ट्रेट है, उठ जा। यहाँ पर इससे क्या होगा, आपका जो कोर है, मतलब जो पेट है एक्टिवेट रहेगा, आपका जो ग्लूट्स है, आपका हैमस्ट्रिंग, हर एक मसल एक्टिवेट रहेगा, तभी आपका जो पूरा बॉडी आप एक्टिवेट हो पाएगा। इससे इसे इसीलिए इसे कंपाउंड मूवमेंट भी बोला जाता है, क्योंकि इससे आपका टोटल मसल, बॉडी का जितना सारा मसल है एक्टिवेट हो रहा है। दूसरा चीज़, यहाँ पर आपको पुशअप मारने के दौरान बहुत ज़्यादा हिप को नहीं नीचे नीचे नहीं लेके जाना है, हिप को नीचे लेके इस तरह। यहाँ पर देखिए अपर बॉडी बहुत ज़्यादा ऊपर है और लोअर बॉडी नीचे हो गया है, तो इसे इस तरह नहीं करना है। दूसरा चीज़, आपको जो ये जो हिप है इसे ऊपर उठा के पुशअप नहीं मारना है, इससे भी क्या होगा, आपका पोस्चर बिगड़ रहा है। तो ये दो चीज़ ध्यान रखिए, बॉडी स्ट्रेट फ्लैट करके वर्कआउट कीजिए, हिप को बहुत ज़्यादा नीचे या फिर बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं लेके जाना है। अभी देखते हैं नेक पोजीशन कैसा रहेगा। नेक आपका यहाँ पर इस तरह स्ट्रेट रहेगा, ठीक है, मतलब आपको नीचे की तरफ देखना है। अगर आप ऊपर की तरफ देखोगे तो उसमें क्या होगा, आपके नेक में पेन हो सकता है, तो इसे भी ठीक कर लीजिए। और लास्ट चीज़ आपको क्या ध्यान में रखना है, आपका यहाँ पर जो शोल्डर पोजीशन है वो कैसे रहेगा, मतलब जो दोनों हाथ के बीच में गैप है वो कितना रहेगा। आपका शोल्डर का जो ये जो शोल्डर का जो वाइड है, लेंथ जितना है, ये लेंथ है उससे थोड़ा सा बाहर खुल के रखना है। ये जो आप देख रहे हो कितना वाइड है, शोल्डर पोजीशन से थोड़ा सा वाइड रखना है, इस पोजीशन से आपको पुशअप मारना है। तो ये था आपका पोस्चर कैसा रहेगा। अभी देखते हैं कि आपको कितना डीप जाना है वर्कआउट के दौरान। नीचे जा, पूरा आप जितना जा सकते हो नीचे जाइए, और ऊपर उठने के दौरान आप पूरा आपको हाथ को पूरा पूरी तरीके से छोड़ना नहीं है, थोड़ा सा आपका यहाँ पर बेंट रहेगा, मतलब हाथ थोड़ा सा बेंट रहेगा, आपको छोड़ना है। अगर आप पूरी तरीके से इसे खोल देते हो, इस तरह सीधा कर देते हो, आपका यहाँ पर जो चोट यहाँ पर चोट आ सकता है, आपका यहाँ पर एल्बो पे चोट आ सकता है, आपके शोल्डर पे जॉइंट पे प्रेशर आएगा, इससे आपका जो पोस्चर है वो ख़राब हो जाएगा या फिर जॉइंट में पेन भी हो सकता है। तो इसीलिए आपको पुशअप मारने के दौरान आप डीप जा सकते हो, जितना भी चाहे आप डीप जा सकते हो, बट उठने के दौरान आपको थोड़ा सा खुल के रखना है, मतलब इसे थोड़ा सा बेंड करके रखना है। तो ये सारा चीज़ आप अपने ध्यान में रखिए। और एक चीज़, अगर आप नॉर्मल स्ट्रेट पुशअप पहले नहीं मार पा रहे हो तो कोई बात नहीं, पहले आप अपने जो नी पे पुशअप मारने की कोशिश कीजिए, इससे थोड़ा सा स्ट्रेंथ इंक्रीज हो जाएगा। इस तरह नी पे पुशअप मारिए, धीरे धीरे आप इसे इंक्रीज करते करते जब आपका रेपिटेशन 20 से 25 रेपिटेशन मार पा रहे हो, उस दौरान आप यहाँ पर जो नॉर्मल जो सॉरी नॉर्मल जो पुशअप है उसे आप लगा सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपके मन में फिर भी कुछ सवाल रह गया है पुशअप रिलेटेड या फिर मसल गेन रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स पे लिखिए, मैं आपका सवाल का आंसर जरूर दूंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पर, अब तक के लिए बाय।